नमस्कार मित्रों, मैं मनीष एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। और आज का टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगर आप स्टूडेंट हैं, जॉब सीकर हैं या जॉब कर रहे हैं और आपको डेली रूटीन में spokenenglish की ज़रूरत पड़ती है तो ये वीडियो आपके लिए ही है। आज के वीडियो का टॉपिक है how to improve your spokenenglish. तो देखिए, ये टॉपिक इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि spokenenglish हम सभी ठीक करना चाहते हैं अपनी, बट spokenenglish ठीक नहीं हो पाती है क्योंकि हम english बोलते ही नहीं हैं, और जब english बोलेंगे नहीं तो spokenenglish तो ठीक होने से रही। तो इसमें मैंने कुछ टिप्स बताई हैं जो डेफिनेटली आपके काम आएंगी, पर अंततः काम आपको ही करना है। एंड ऑफ द डे काम आपको ही करना है। आपको जो टिप्स बताई जाएं अगर आप वो फॉलो कर, फॉलो करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपकी english ठीक होगी, ये मेरी गारंटी है। But you have to follow the process. तो आइए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो इसमें जो फर्स्ट स्टेप मैंने लिखा है वो है learn five new words on daily basis. देखिए, ये कोई वन डे जॉब नहीं है, ग्रेजुअल इंप्रूवमेंट ही होगा। ग्रेजुअली ही आप सीखेंगे, ग्रेजुअली सीखेंगे, स्लोली सीखेंगे, बट एक दिन में कोई जादू की छड़ी, मैजिक बैंड घुमा के आप सीख नहीं सकते हैं। तो उसका जो प्रोसेस है, जो सबसे ज़रूरी चीज़ है, वो है आपका वर्ड्स। देखिए, किसी भी लैंग्वेज को सीखने के लिए आपको दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है। पहली है उस पर्टिकुलर लैंग्वेज की वोकैब और दूसरा है ग्रामर। चाहे उर्दू हो, हिंदी हो, संस्कृत हो, तमिल हो, तेलुगु हो, जर्मन हो, english हो, कोई भी लैंग्वेज हो, संस्कृत हो, कोई भी लैंग्वेज हो, उसमें दो चीज़ें जब तक आपको नहीं आएंगी वो लैंग्वेज आप कभी सीख ही नहीं सकते हैं। तो पहली चीज़ क्या है, वर्ड्स, और दूसरी चीज़ है ग्रामर। तो आपको सबसे पहला जो काम करना है वो है फाइव न्यू वर्ड्स। देखिए, आपको बहुत सारे वर्ड्स ऑलरेडी english के आते ही होंगे, ये तय है, बट आपको उन वर्ड्स को छोड़कर जो नए वर्ड्स हैं उनको सीखना है। Day to day daily life में जो यूज़ होने वाले वर्ड हैं, डे टू डे कम्युनिकेशन में जो यूज़ होने वाले वर्ड्स हैं, वो आपको सीखना है। तो ये वर्ड्स आपको कहाँ से मिलेंगे? ऑब्वियस सी बात है, न्यूज़ चैनल्स अगर आप देखेंगे उसमें मिलेंगे, मूवीज़ देखेंगे उसमें मिलेंगे, english मूवीज़ देखेंगे, english न्यूज़ चैनल्स देखेंगे, english न्यूज़पेपर पढ़ेंगे, अपने सब्जेक्ट बुक अगर english में है वो पढ़ेंगे, नॉवेल्स पढ़ेंगे, वहाँ से आपको ढेर सारे वर्ड्स मिलेंगे। आपको फाइव वर्ड्स कम से कम पर डे तैयार करना है, डेली बेसिस पे तैयार करना है। अगर आप इतना कर लेते हैं तो यकीन मानिए ये क्यूमुलेटिव होता है, आपका इंटरेस्ट जागेगा और धीरे धीरे करके आपका वर्ड पावर बढ़ता जाएगा और आपका वर्ड्स नए नए रिकॉल होने लगेंगे। जब आप डेली कम्युनिकेशन पे आप उनका यूज़ करेंगे तो आपके वर्ड एक्टिव मेमोरी में वो वर्ड्स स्टे करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला काम है लर्न फाइव वर्ड्स on daily basis. ठीक है, ये अगर आप करते हैं और इसकी प्लीज़ डायरी बनाइए, उसको नोट करिए और रिवाइज भी करिए, तब जाके वो आपकी एक्टिव मेमोरी में रहेंगे। दूसरी चीज़ है make a story by using these words. देखिए ग्रामर बहुत इंपॉर्टेंट है और आप वर्ड्स अगर बिना किसी रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट के याद भी कर लेंगे ना तो वो आपकी मेमोरी में स्टे नहीं करेंगे। उसके लिए आपको उन्हीं वर्ड्स से एक शॉर्टेस्ट स्टोरी, मतलब सेंसफुली उन वर्ड्स को यूज़ करना है। अगर आप ऐसा कर ले जाते हैं तो आपके अंदर एक सेंस डेवलप होगा कि पर्टिकुलर वर्ड को किस सिचुएशन और कब इस्तेमाल करना है, कहाँ और कब किस वर्ड को इस्तेमाल करना है, ये एक सेंस डेवलप होता है। तो एक छोटी सी स्टोरी जो तीन या चार सेंटेंस में सेंसिबली उसको यूज़ करना है ताकि आपका वर्ड कहाँ पे पर्टिकुलर फाइव वर्ड्स जो आप सीख रहे हैं वो कहाँ इस्तेमाल हो सकते हैं, डेली रूटीन में कहाँ उनको इस्तेमाल किया जाए, कौन सी सिचुएशन है जब पर्टिकुलर वर्ड्स इस्तेमाल होते हैं, तो उसका सेंस डेवलप होगा, वो वर्ड आपकी एक्टिव मेमोरी में स्टे करेगा। थर्ड है learn and use grammar every day. देखिए ग्रामर के कुछ रूल्स हम भूल चुके हैं, टेंसेज हमने पढ़े हुए हैं already, active voice, passive voice और नरेशन, हमने बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी पढ़ पढ़ रखी हैं, बट एक बार हम भूल चुके हैं आर्टिकल्स कहाँ इस्तेमाल करना है, प्रीपोजिशन क्या है, थोड़ा रिवाइज मारिए। इंटरमीडिएट तक अगर आपने ग्रामर पढ़ी हुई है या कोई भी ग्रामर बुक उठा के आपको एक बार ग्रामर के रूल्स रिवाइज कर लेने चाहिए, क्योंकि अगर आप बहुत ही अनसिस्टमेटिक वे में वर्ड्स को इस्तेमाल करते हैं english में तो सेंस ही नहीं निकलेगा। इसलिए आपको एक बार ग्रामर को रिवाइज करना बहुत ज़रूरी है। एक बार आप रिवाइज करेंगे तो आपको थोड़ा सा आइडिया होगा कि कैसे कैसे वर्ड्स को इस्तेमाल करना है। और बाकी अगर आप english न्यूज़ चैनल सुन रहे हैं, english कंटेंट पढ़ रहे हैं, तो डेफिनेटली आपको ग्रामर का सेंस डेवलप हो ही जाएगा, ये तय है। ठीक है, तो आप ग्रामर को डेली थोड़ा थोड़ा टाइम ज़रूर दीजिए। फिर है, अब यहाँ से बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट्स स्टार्ट होते हैं जो कि मैंने बहुत समय बाद, बहुत सारा एक्सपीरियंस के बाद ये पॉइंट्स बनाए हैं, तो प्लीज़ थोड़ा ध्यान दीजिएगा। फोर्थ पॉइंट है replace Hindi words with English words. देखिए अगर आप english बोल रहे हैं, आप ऐसी कम्युनिटी में रह रहे हैं, आपके दोस्त ऐसे हैं जहाँ पे english फ्रिक्वेंटली नहीं बोल सकते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं कि अपने हिंदी वर्ड्स को english वर्ड से रिप्लेस कर सकते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टैक्टिक है, अगर आप ऐसा कर ले जाएंगे ना तो चमत्कार ही हो जाएगा। जैसे कि आप सिंपल में कहते हैं कि मुझे भूख लगी है, तो आप बोल सकते हैं मैं यार हंग्री हूँ। ठीक है, अगर ऐसा आप धीरे धीरे करके आप हिंदी वर्ड्स को रिप्लेस करके या आपकी जो लोकल लैंग्वेज है उसके वर्ड्स को रिप्लेस करके english वर्ड्स धीरे धीरे डालने हैं, तो कोई आपको ये भी कमेंट नहीं करेगा कि भाई यार बहुत english झाड़ रहे हो, ऐसा भी नहीं है। बट आपके धीरे धीरे करके वोकैब आपका english का एक्टिव मेमोरी में स्टोर हो जाएगा, जो कि आप जब englishspeaking की बात आएगी तो आपको वर्ड के लिए सोचना नहीं पड़ेगा। जो फम्बलिंग होती है, स्टटरिंग होती है, ये सब नहीं होगा। आपको वर्ड टाइम पे क्लियरली मिलेगा और आप एकदम फ्लुएंट english बोल पाएंगे, क्योंकि वर्ड सोचने में आपको टाइम नहीं जाएगा। यही होता है जब हम ट्रांसलेशन करते हैं या english बोलने की कोशिश करते हैं, सीधे सीधे बोलने की कोशिश करते हैं, तो होता क्या, वर्ड ही टाइम पे नहीं आता है। ये आपको होता होगा, अगर आपने बोलने का प्रयास किया होगा तो डेफिनेटली इस समस्या से जरूर जूझे होंगे। तो इसका हल यही है कि आप हिंदी वर्ड को रिप्लेस करके क्या डालिए, english वर्ड डालिए। डेली रूटीन में सारे हिंदी वर्ड्स को थोड़ा थोड़ा रिप्लेस करके english वर्ड्स को डालते जाइए, ठीक है। अब है आपका next, try to frame and use small sentences. देखिए बहुत ही छोटी सी बात है, आप डेली लाइफ में छोटे छोटे सेंटेंसेस का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए आप बोलते ही होंगे, जब अगर आप स्टूडेंट हैं या आप जॉब कर रहे हैं तो अपने सीनियर के केबिन में जाते होंगे तो मे आई कम इन सर बोलते होंगे। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप टीचर क्लास में एंटर करने से पहले मे आई कम इन सर बोलते होंगे। english का यूज़ हम कर रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से और भी छोटे सेंटेंसेज हैं, जैसे आप ट्रेन में बैठे हैं या क्लास में कोई आपका क्लासमेट बैठा है, उसको कहते हैं कि भाई थोड़ा सा खिसक जाओ, तो इसमें बोल दीजिए प्लीज़ मूव अ बिट, ठीक है। छोटे छोटे सेंटेंसेज हैं इस तरह के। तो जैसे कोई आ, कुछ आपको दे रहा है, आप बोल सकते हैं नो इट्स इनफ। छोटे छोटे सेंटेंसेस हैं, अगर आप उनको डेली यूज़ में बोलने लगेंगे, डेली ऐसे सेंटेंसेस को यूज़ करने लगेंगे तो डेफिनेटली इसमें बहुत सारा इंप्रूवमेंट हो जाएगा और आपको ये छोटे सेंटेंसेस बोलने में दिक्कत नहीं आएगी और धीरे धीरे करके आपकी english जो है ना वो इनरिच हो जाएगी। ऐसा करने से आपको डेली अगर वर्ड्स आप हिंदी वर्ड्स से english वर्ड को रिप्लेस कर रहे हैं, ठीक है, और डेली छोटे छोटे सेंटेंसेस को हर सिचुएशन में इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आपकी धीरे धीरे करके english क्या हो जाएगी, इनरिच हो जाएगी और आप बोलने में जो आप अटकते हैं वो अटकना धीरे धीरे करके घट जाएगा। अब है next, watch English movies, serials, web series, news etcetera with subtitles. देखिए आप english मूवीज़ देखिए, न्यूज़ देखिए, सीरियल्स देखिए, वेब सीरीज़ देखिए और सबटाइटल्स के साथ ही देखना है, क्योंकि आपको ultimate target words, new words को सीखना भी है। और देखिए जब आप न्यूज़ सुनते हैं या वेब सीरीज़ देखते हैं या मूवीज़ देखते हैं तो होता क्या है, क्योंकि आपको रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट पता होता है, पर्टिकुलर वर्ड किस सिचुएशन में किस इमोशन के साथ बोला गया है ये भी आपको पता चलता है। तो यहाँ से english सीखना, यहाँ से वर्ड्स को पिक करना, ये बहुत ही स्ट्रेटेजिक है। आप अगर वहाँ से वर्ड्स को उठाएँगे तो प्रॉपर एक अगर 10 मिनट का भी वीडियो आप देख रहे हैं, उसमें सबटाइटल्स हैं और आप उसके वर्ड्स नोट कर रहे हैं, उसको फिर आप सीख रहे हैं, उसका मीनिंग देख रहे हैं, हिंदी में मीनिंग देख रहे हैं, उसका प्रोनाउंसिएशन, आजकल तो बहुत सारे डिक्शनरी ऐप्स आ गए हैं, हिंखोज वगैरह है, उसको आप डाउनलोड करके उसमें देख सकते हैं उसका प्रोनाउंसिएशन कैसा है, उसका हिंदी मीनिंग क्या है। अगर आप ऐसा देख लेंगे तो आपको फिर पूरा आइडिया है। उसके बाद में जब दोबारा उस वीडियो को देखेंगे विदाउट सबटाइटल्स तो फिर आपको मज़ा ही आ जाएगा। डेफिनेटली आपको english की चीज़ english में ही समझ में आएगी, ठीक है। डबिंग कोई सोल्यूशन नहीं है, english में जो मीनिंग निकलता है और हिंदी में जो डबिंग होती है उसका बहुत अर्थ का अनर्थ भी कर देते हैं लोग, ठीक है। तो आप english को english में देखिए, विद सबटाइटल देखिए और नए वर्ड्स को नोट करिए और फिर उस चीज़ को दोबारा देखिए। थोड़ा इंटरेस्टिंग नहीं लगेगा बट आपकी english डेफिनेटली बहुत ही अच्छी होने वाली है, ठीक है।
सेकेंड लास्ट पॉइंट है speak English as much as possible. जितना भैया ज़्यादा हो सके उतना english आपको बोलना है। देखिए, बिना पानी में उतरे तैरना नहीं सीखा जा सकता, बिना साइकिल मोटरसाइकिल में चढ़े, बिना उसको चलाए उसको सीखा नहीं जा सकता, चलाना नहीं सीखा जा सकता, बिना पानी में उतरे तैरना नहीं सीखा जा सकता। उसी प्रकार से बिना english बोले ये पॉसिबल ही नहीं है कि आप english बोल पाएँ। ठीक है, spokenenglish अगर ठीक करनी है तो डेफिनेटली आपको बोलना पड़ेगा, आपको चांस ढूंढने पड़ेंगे। अगर आपके कहीं भी आपको चांस मिलता है english बोलने का तो शर्म संकोच छोड़िए और english बोलिए, टूटी फूटी ब्रोकन english बोलिए। अगर आप बोलेंगे तो डेफिनेटली काम बनेगा। और एक बोलने का एक और मैं तरीका बता सकता हूँ। आपके पास एक मैजिकल डिवाइस है जिसका नाम है ये सेलफोन। हाँ, ये मैजिकल डिवाइस है। तो अगर आपके पास ये है तो आप उसको ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। अपना कोई टॉपिक चूज़ करिए, ग्लोबल वार्मिंग चूज़ करिए, करप्शन चूज़ करिए, रिजर्वेशन सिस्टम चूज़ करिए, जो भी आपको चूज़ करना है आपको टॉपिक चूज़ करिए और english में जो अगड़म बगड़म बोलना है बोलिए, उसको रिकॉर्ड करिए और फिर उसको सुनिए कि आप कहाँ मिस्टेक कर रहे हैं, कहाँ गड़बड़ हो रही है, फिर उसको इम्प्रूव करिए, फिर बोलिए। ऐसे करके आप किसी को ये भी नहीं बताएंगे तो जो नर्वसनेस है कि भाई मैं बोल नहीं पाता हूँ, मुझे ये दिक्कत आती है, वो दिक्कत आती है, ये सारा ख़त्म हो जाएगा और आप बढ़िया क्या करेंगे, english बोल पाएंगे और धीरे धीरे करके उसमें रेक्टिफिकेशंस होते जाएंगे। जो आपका इंप्रूवमेंट है वो धीरे धीरे होता जाएगा क्योंकि आप ही खुद चेक कर रहे हैं कि भाई क्या कमियां हैं। तो ये बहुत गजब की डिवाइस है। वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, दोबारा सुन सकते हैं, उसमें फिर अपनी गलतियाँ आइडेंटिफाई कर सकते हैं और उसमें ठीक कर सकते हैं। कहीं अगर बोलने का मौका मिलता है, प्री प्लान्ड है, आपको पहले से बोलने के लिए कोई टॉपिक दिया जाता है और कल आपको बोलना है, तो उसको इतने अच्छे से पढ़ के जाइए। अगर 10 मिनट बोलने की बात है तो आप आधे घंटे घर से बोल के जाइए, फिर देखिए चमत्कार होगा और आपकी english डेफिनेटली बहुत ही अच्छी हो जाएगी। अब ये लास्ट पॉइंट है, अगर ये आपने कर लिया ना तो बस जो चमत्कार है वो हो ही जाएगा। क्या है? थिंक इन english. देखिए एवरी टाइम हम जो सोच रहे हैं ना, हिंदी में सोचते हैं, अपनी नेटिव लैंग्वेज में ही हम सोचते हैं। कोई भी प्लानिंग करते हैं, माइंड में जो चल रही है वो सब आपकी नेटिव लैंग्वेज में होती है, लोकल लैंग्वेज में होती है। तो अगर आप इसको ठीक करना चाहते हैं और english इंप्रूव करना चाहते हैं, spokenenglish ठीक करना चाहते हैं, तो उसमें अगर आप english का सेंटेंस english में ही सोचने लगें, जो कोई भी स्पीकर है जो बड़े english बहुत अच्छी जिनकी english है, वो ट्रांसलेशन माइंड में नहीं करते हैं कि पहले हिंदी का सेंटेंस सोचें या अपनी नेटिव लैंग्वेज में, अ, सेंटेंस सोचें और उसके बाद में उसको ट्रांसलेट करके english में बनाएं ना, वो सीधे english में सो-, ही सोचते हैं और english में ही बोलते हैं, इसलिए वो जो गैप है वो नहीं आता है। ठीक है, वो स्टटर फंबल वो सब नहीं होता है। तो आप फ्री टाइम में, आपको आप समझिए कितना सारा टाइम है english में सोचने का, पूरा टाइम है, आप हर टाइम सोच रहे हैं, माइंड तो कभी ना कभी हर चीज़ सोच ही रहा है। तो अगर आप english में सोच रहे हैं तो ये जो प्रोसेस है ना वो बहुत रैपिड हो जाएगा, बहुत फास्ट हो जाएगा, बहुत जल्दी ही आप सीख जाएंगे, ठीक है। तो ये एक चमत्कारिक अगर चेंज चाहते हैं, आप चाहते हैं कि मेरी english बहुत जल्दी इंप्रूव हो जाए, तो जब भी आपका दिमाग हिंदी में सोचे तो तुरंत आप कोशिश करिए कि नहीं मुझे english में सोचना है। तो english में सोचेंगे, अटकेंगे अटकेंगे तो गूगल में सर्च करेंगे, कहीं डिक्शनरी सर्च करेंगे, आप गूगल ट्रांसलेट एक एप्लीकेशन है वो डाउनलोड कर सकते हैं, ऑनलाइन हालांकि काम करता है, बट आप हिंदी में अगर ग्रामेटिकली करेक्ट सेंटेंस डालेंगे तो वो english में भी ग्रामेटिकली करेक्ट आपको ट्रांसलेशन दे देगा, वो सेंटेंस आपको मिलेगा, फिर english में सोचिए। तो जहाँ भी हिंदी में अगर आपको english बनाने में दिक्कत हो रही है, फटाफट सेंटेंस लिखिए गूगल ट्रांसलेट में, उसको ट्रांसलेट करिए, फिर उसको बोलिए। देखिए कितना सिंपल हो गया। आपको हिंदी टू english ट्रांसलेशन भी मिल रहा है, आपको english में सोचने से कोई मना नहीं कर सकता है, english बोलने से कोई मना नहीं कर सकता है। अगर आप हंड्रेड परसेंट डेडिकेशन के साथ एक महीने ये एफर्ट करते हैं तो आपकी धीरे धीरे करके हैबिट बनेगी, और फिर जो ये बीच में माइंड आपको गलत चीज़ें सुझा रहा है ना कि अरे चलो छोड़ो यार तुमसे नहीं हो पाएगा, ऐसा कुछ नहीं, बट अगर आप हंड्रेड परसेंट डेडिकेशन के साथ लगे रहते हैं, एक महीने में देखिए आपकी हैबिट बन जाएगी और ये रूटीन में आ जाएगा। जो अभी टाइम शुरुआत में थोड़ा ज़्यादा लगेगा और आउटपुट कम आएगा, फिर आपको टाइम कम लगेगा और आउटपुट बहुत ज़्यादा है, क्यूमुलेटिव ग्रोथ होता है। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि आप सब इन स्टेप्स को फॉलो करिए और अपनी english को इम्प्रूव करिए और अपने करियर को, अपने जीवन को सुधारिए। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।